नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel SK agriculture में। चार महीने में चार बीघा से चार लाख तक का मुनाफा देने वाली ऐसी कोई खेती है? जी हाँ, बिल्कुल एक ऐसी खेती है जो आपको चार महीने में चार बीघा से चार लाख तक का प्रॉफिट आसानी से दे सकती है। देखिए किसान भाइयों, वीडियो में आगे बढ़ेंगे उससे पहले एक चीज़ आप अपने दिमाग में रखें कि जब तक खेती में इन्वेस्टमेंट नहीं होगी तब तक प्रॉफिट भी ज़्यादा नहीं होता है। ये बात आप भी भली भांति जानते हो, मैं भी जानता हूँ। जब तक हम खेती में आधुनिक तकनीक को नहीं अपनाएंगे और नई नई खेती पर प्रैक्टिकल नहीं करेंगे तब तक हमारी इनकम भी जो है वो नहीं बढ़ने वाली है, हमारा प्रॉफिट भी जो है नहीं बढ़ने वाला है। तो आज की इस खेती में हम बात करने वाले ऊटी फर्स्ट लहसुन के बारे में। ऊटी फर्स्ट लहसुन का भाव अभी मार्केट में आठ से दस हज़ार रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से चल रहा है और मैं आपको जो है इस वीडियो में बताने वाला हूँ इसकी पूरी खेती के बारे में, कितना बीज लगेगा, कितना खर्चा होगा और कितना प्रॉफिट आप निकाल सकते हो, सारा कुछ बताऊँगा। वीडियो को पूरा देख लेना, चैनल पर नया आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा देना। तो किसान भाइयों, सबसे पहले बात करते हैं इसके बीज की मात्रा में और बीज कहाँ मिलेगा। तो बीज अगर आप अगर मध्य प्रदेश, राजस्थान, महाराष्ट्र में अगर इसकी खेती आप करना चाहते हो तो आपको तेलंगाना साइड जो ऊटी है वहाँ से ही इस बीज को मंगवाना पड़ेगा। अगर आप मंगवा सकते हो तो आप मंगवाइए या किसी लहसुन के व्यापारी से आप कांटेक्ट कर सकते हो, वो मंगवा सकता है इस बीज को। अभी ये लहसुन उधर से आ रहा है, अभी आपको गीला मिलेगा ये लहसुन और आपको लगाना है इसको सोयाबीन उड़द की कटाई होने के बाद। सोयाबीन उड़द की कटाई होने के बाद आप खेत को अच्छे से तैयार करके उसमें आप सल्फर, एन पी के, डी ए पी वगैरह मिलाकर उसके बाद आपको लहसुन की चुपाई करनी है। अगर बात करें बीज की मात्रा के बारे में तो अभी ये लहसुन का बीज आपको गीला मिलेगा। तो एक बीघे में यानी कि बीस आरी में आपको दो क्विंटल बीज खरीदना है। इसकी कलियां अलग करनी है सुखाने के बाद, और जब सूख जाएगा अच्छे से तो जो भी बीज बचेगा वो आपके बीस आरी जगह में कंप्लीट आ जाएगा। उसके बाद खेत में आपको मशीन से उराई नहीं करवानी है, मजदूर लगा के आपको चुपाई करवानी है। चुपाई इसकी होती है चार बाई चार इंच पर, तो ये आप ध्यान रखें, पंक्ति से पंक्ति और बीज से बीज की दूरी आपको काफ़ी ज़्यादा रखनी पड़ेगी, क्योंकि इसका जो लहसुन बनता है वो काफ़ी बड़ा बनता है, आकार में काफ़ी बड़ा होता है, वाइट कलर में होता है। इसकी जो कलियां होती हैं वो भी बड़ी-बड़ी होती हैं, तो इसीलिए इसको आपको जो है खेत में काफ़ी दूर-दूर बुआई चुपाई करनी पड़ेगी। तो ये काम आपको करना है। उसके बाद हम इसकी पैदावार की बात करें तो अगर आपने अच्छी तरीके से इसकी खेती कर ली तो बीस से पच्चीस क्विंटल प्रति बीघे के हिसाब से बीस आरी में आप जो है इसका उत्पादन ले सकते हो। अगर मैं मौजूदा वक्त यानी कि दो हज़ार बीस जुलाई की बात करूं तो अभी भी दस से बारह हज़ार रुपये प्रति क्विंटल का मंडी भाव इसका चल रहा है और कभी-कभी पंद्रह से बीस हज़ार रुपये प्रति क्विंटल भी चल रहा है। बहुत सारे किसान भाई इसको ऊटी की साइड से मंगवा कर खेती करना शुरू कर दिए हैं। इसमें हालांकि खर्चा आपको पड़ेगा, क्योंकि एक बीघे में आपको दस पंद्रह हज़ार रुपये तो बीज के खर्च करने पड़ेंगे, पाँच हज़ार रुपये चुपाई के लगेंगे, पाँच हज़ार रुपये दस हज़ार रुपये खाद के और निराई गुड़ाई के मान लीजिए, तो कुल मिला के एक बीघा में आपको तीस से चालीस हज़ार रुपये तक का इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा। लेकिन पच्चीस हज़ार पच्चीस क्विंटल, अगर बीस से पच्चीस क्विंटल का उत्पादन निकलता है और आपका जो है पंद्रह हज़ार रुपये भी अगर मंडी के अंदर लहसुन बिकता है तो काफ़ी अच्छा प्रॉफिट आपको यहाँ पर हो जाएगा आपका खर्चा निकालने के बाद भी। और किसान भाई, जो किसान भाई इसकी खेती कर रहे हैं वो प्रॉफिट ले रहे हैं। अगर आपको किसी भी प्रकार से पता करना है तो आप ऐसे किसान भाई से भी बात कर सकते हैं जो पिछले दो तीन सालों से ऊटी फर्स्ट लहसुन की खेती कर रहा हो, उससे भी आप बात कर सकते हो। वो खुद आपको रियलिटी बता देगा कि इसमें कितना खर्चा है और कितना प्रॉफिट है। बाकी इस वीडियो में जो भी मैंने आपको बताया है, आपके साथ में जानकारी मैं शेयर कर रहा हूँ, वो बिल्कुल सही जानकारी है। इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा लेकिन प्रॉफिट भी काफ़ी ज़्यादा है। तो उम्मीद करता हूँ इस वीडियो में जो भी जानकारी शेयर की है वो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।